Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे लैंसोप्राजोल कैप्सूल के बारे में। तो हम सीखेंगे ये कैप्सूल के बेसिक Use के बारे में, साथ ही जानेंगे उसके Dose के बारे में, किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है, और साथ ही जानेंगे उसके वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस को डिटेल में आज के लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के basic use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही अब आप हमारा सेकंड चैनल की जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, जिसको जरूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे देखिए अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को, वो भी हिंदी में अच्छे से और अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन। तो अब समझते हैं लैंसोप्राजोल कैप्सूल के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स या फिर शॉर्ट में पीपीआई कहते हैं, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स उनको कहा जाता है। और ये मेडिकेशंस की हम बात करें तो स्पेशली जो स्टमक एसिड है उसको कम करने का काम करती है। मतलब कि समझो कि आपके बॉडी के अंदर स्टमक एसिड जो है बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में बन रहा है, तो उसको कम करने का काम करेगा ये मेडिकेशन। तो अगर आप ये मेडिकेशंस लेते हैं तो ये मेडिकेशंस लेने के बाद स्टमक एसिड जो है वो आपका डिक्रीज होगा। तो इस तरह से ये मेडिकेशन जो है वो अपना काम करती है। फिर ओरली ली जाती है लैंसोप्राजोल को, और ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। तो आप उसके लेबल की स्टडी करते हैं तो यहाँ पे हम एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं कि जिसका नाम है Lanzol 30 करके है। तो Lanzol 30 के अंदर आप देखो तो 30 इसलिए लिखा है कि उसके अंदर जो मेडिकेशन है वो 30 मिलीग्राम जितना है। कि ये जो हार्ड जिलेटिन, ये जो आप कैप्सूल्स देख रहे हैं तो हर कैप्सूल के अंदर 30 मिलीग्राम जितना जो है वो मेडिकेशन है, और ये एंटेरिक कोटेड ग्रेन्यूल्स कहे जाते हैं। और हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स के अंदर आ, सभी हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स के अंदर 30 मिलीग्राम जितनी मेडिकेशंस रहेगी। फिर इसके अंदर जो कलर है वो है टिटेनियम डाइऑक्साइड करके कलर है। और, और डोजेस के बारे में हम देखें तो लिखा है कि as per the directed by physician. और स्टोरेज है कि 25 डिग्री से कम टेम्परेचर पे आपको उसे स्टोर करना है, और मॉइस्चर से खास ये मेडिकेशन को प्रिवेंट करना है। फिर यहाँ पे एक डायरेक्शन है कि इसको चबाना नहीं है आपको कभी भी, पूरी ये जो कैप्सूल होती है उसको आपको स्वेलो कर देना है पानी के साथ। और, और रिटेल में जब आप उसको बेचते हैं तो प्रिस्क्रिप्शन के बिना उसको कभी भी ना बेचे, because ये R X only prescription based medication के कैटेगरीज में आता है।
फिर और इसका जो बैक साइड से हम देखें कवर, तो इस तरह से होता है पैकिंग कि सिप्ला उसके मैन्युफैक्चर है कि जो लेबल की है जो हम स्टडी कर रहे हैं उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशन। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि lansoprazole gastro resistance capsule Indian pharmacopoeia के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग टू उसको बनाया गया है और ये सभी कैप्सूल्स के अंदर 30 मिलीग्राम जितना जो है वो मेडिकेशन है। फिर और यहाँ पे जो अभी हमने जो वार्निंग देखी वो यहाँ पे भी वार्निंग जो है वो आप प्रिंट की हुई देख पाएंगे। तब ये मेडिकेशंस के बेसिक Use समझते हैं कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए लैंसोप्राजोल Use किया जाता है। सबसे पहले जो पेप्टिक अल्सर का प्रॉब्लम है, तो पेप्टिक अल्सर अगर किसी को हुआ है और एसिड बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है आपके स्टमक के अंदर, तो उसकी मात्रा कम करने के लिए ये लैंसोप्राजोल के कैप्सूल जो है वो आपको प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। उसी तरह से समझो कि आपको GERD का प्रॉब्लम है, गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज के आपका जो एसिड है वो रिफ्लक्स हो रहा है आपकी इसोफेगस के अंदर, तो भी आपको ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर आपके बॉडी के अंदर एक्सेसिव स्टमक एसिड प्रोड्यूस हो रहा है कि जिसको हम कहते हैं कि ACIDITY का प्रॉब्लम होना, तो उसमें भी ये मेडिकेशन Use की जाती है। फिर ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम में ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर जो ACID REFLUX के जो सिम्टम्स होते हैं उसको कम करने के लिए, जैसे कि आपको ACIDITY जैसा फील होना, पेट में जो है जलन होना, या फिर सीने में जलन होती है जैसी कंडीशन होती है, पेट कई बार फूल जाता है, तो ये सभी सिम्टम्स को ठीक करता है ये मेडिकेशन। ड्यूओडेनल अल्सर के इलाज में Use की जाती है। फिर गैस्ट्रिक एसिड रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम होते हैं और जो ACIDITY की कंडीशन है उसको ठीक करने के लिए लैंसोप्राजोल के ये जो कैप्सूल्स प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। यहाँ पे आप डायरेक्ट ये जो देखो तो ये जो एसिड जो है वो यहाँ पे देखो कि जो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये हमारा जो है वो स्टमक का रीजन है कि जिसको हम कहते हैं पेट। तो पेट का जो भाग है उसमें से ये जो एसिड है, ये एसिड जो है वो ऊपर की ओर जो है वो आ रहा है, मतलब कि आपकी ये जो फूड पाइप है, फूड पाइप तक जो है वो एसिड जो है वो आ रहा है कि जिसके कारण आप जो है वो अम्लता या फिर ACIDITY जैसा जो है वो फील करते हैं, खट्टी डकारें आती है, सीने में जलन होता है, या फिर आपके जो ये विंड फूड पाइप है वहाँ पे आपको जलन होती है और काफ़ी अनकंफर्टेबल कंडीशन प्रोड्यूस होती है। फिर यही जो है एसिड ज़्यादा बन रहा है तो कई बार अगर आपको अल्सर है तो उसमें काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस करता है कि वहाँ पे आपको जो है वो जलन हो सकती है और काफ़ी अनकंफर्टेबल कंडीशन प्रोड्यूस होती है, तो उसके इलाज में भी ये लैंसोप्राजोल Use किए जाते हैं।
और ये जो ACID REFLUX का जो प्रॉब्लम है कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो एसिड है वो ऊपर की ओर यहाँ तक जो है वो आपकी फूड पाइप में आ रहा है, और जिसके कारण क्या करते हैं कि जो इसोफेगस जो हम कहते हैं तो इसोफेगस में भी आपको जलन होती है, सीने में जलन होता है, तो ये सभी कंडीशंस को ठीक करता है ये लैंसोप्राजोल का कैप्सूल। तो आप समझते हैं उसके Dose के बारे में सीखते हैं। तो लैंसोप्राजोल दो कैटेगरी में अवेलेबल होती है, एक किड्स के लिए अवेलेबल होती है कि जो सिप्ला जो कंपनी है उसका किड्स फॉर्मुलेशन भी बना रही है, और एडल्ट के लिए भी ये लैंसोप्राजोल के टैब कैप्सूल्स आप देख सकते हैं। तो स्पेशली अल्सर हीलिंग के लिए जो उसके हम Dose की बात करें या फिर ACIDITY का जो प्रॉब्लम है तो 15 से लेकर 30 मिलीग्राम वंस अ डे जो है वो आप लेते हैं कि अगर छोटे बच्चों को ये मेडिकेशंस दी जाती है कि जो किड्स के लिए जो हम देखें तो 15 मिलीग्राम वंस अ डे, मतलब कि ये जो ओरली डिसइंटीग्रेटिंग जो टैबलेट्स आती है कि पानी लिया हुआ है आपने ग्लास के अंदर और इसके अंदर ये जो टैबलेट्स होते हैं उसको जब डालते हैं तो अच्छे से वो वहाँ पे डिज़ोल्व हो जाते हैं और उसके बाद वो पानी जो है वो आप बच्चे को दे सकते हैं कि जिसको कहते हैं हम डिसइंटीग्रेटिंग टैबलेट। तो ये 15 मिलीग्राम है तो ओडी मतलब कि दिन में एक ही बार जो है वो आप दे सकते हैं कि किसी भी एक टाइम पे ही। उसी तरह से एडल्ट की हम बात करें तो एडल्ट के लिए 30 मिलीग्राम का ये Dose रहता है और ये भी वंस अ डे किसी भी एक टाइम पे आप ये कैप्सूल जो है वो खा सकते हैं। और जेडी सिंड्रोम की हम बात करें कि जो जेलिंजर जोलिंजर एलिजन सिंड्रोम की जो हमने बात की तो उसके इलाज में जब लैंसोप्राजोल Use किया जाता है तो वो 60 मिलीग्राम के Dose में Use किया जाता है और वो रहेगा वंस अ डे। तो उस दौरान ये जो टैबलेट जो है वो आप दिन में दो बार खा सकते हैं। तो ऐसे भी कर सकते हैं कि थर्टी एम जी बी डी दिन में दो बार के तौर पे भी एडल्ट पेशेंट जो है वो उसको ले सकता है। अब उसकी मैकेनिज्म की बात करें तो लैंसोप्राजोल काम कैसे करते हैं, तो उसका जो काम है स्टमक एसिड को जो है वो रिड्यूस करना। तो स्टमक एसिड प्रोड्यूस होने वाली जो प्रोसेस होती है पेरिएटल सेल के अंदर, तो वहाँ पे ये प्रोटॉन पंप होते हैं कि जब ये क्लोराइड के आयंस यहाँ पे एक्यूमुलेट होते हैं तो वहाँ पे H plus को वहाँ पे भेजने का जो काम होता है वो होता है ये प्रोटॉन पंप का। बट समझो कि ये प्रोटॉन पंप ही इनहिबिट हो जाते हैं तो आगे ये H plus नहीं पहुंच पाएंगे, सिर्फ और सिर्फ क्लोराइड रहेंगे। तो हमें पता है कि HCl जब बनना है, एसिड जब बनना है तो उसके लिए दो आयंस का होना जरूरी है, H plus और Cl minus plus, but ये H plus नहीं रहेगा तो उस वक्त क्लोराइड से एसिड जो है वो नहीं बन पाएगा, जिसके कारण क्या होता है कि ये मेडिकेशन लेने के बाद स्टमक एसिड का जो प्रोडक्शन है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। और इस तरह से ये लैंसोप्राजोल जो है वो आपका काम करता है कि जिस तरह से दूसरे प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स की मैकेनिज्म होती है, जैसे कि ओमीप्राजोल काम करता है, रेबिप्राजोल, लैंसोप्राजोल, और जितने भी प्राजोल्स वाली मेडिकेशन है वो काम करते हैं, उसी तरह से सेम लैंसोप्राजोल भी काम कर रहा है। अब उसके कुछ हम Side effects डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले कुछ लोगों को जो है वो ये मेडिकेशंस लेने से डायरिया मतलब कि दस्त हो जाते हैं, या फिर कुछ केसेस के अंदर कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलता है। तो ये दोनों और में रहेंगे कि कुछ लोगों को डायरिया या फिर कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। फिर आ, कुछ लोग जो है वो स्टमक में पेन जैसा जो है वो फील करते हैं, एब्डोमिनल पेन जैसा फील करते हैं। और कुछ लोगों को वॉमिटिंग जैसा हो जाता है, डिजीनेस मतलब कि इस तरह से जो नींद आती रहे आप ऐसा फील करेंगे, थोड़ा सा सर दर्द जैसा फील करेंगे, और फटीग मतलब कि थकान, कमजोरी जैसा कुछ लोग फील करते हैं लैंसोप्राजोल के कैप्सूल्स लेने के बाद। फिर उसके दूसरे कुछ साइड इफ़ेक्ट हम देखें तो ये मेडिकेशंस जो है वो आपके जो हार्ट बीट है वो इरेगुलर करवा सकता है कि कई बार आपके हार्ट बीट जो है वो इंक्रीज हो सकते हैं, या फिर कई बार आपके हार्ट बीट जो है वो डिक्रीज हो जाएगी, जिसको हम ब्रेडिकार्डिया कहते हैं, या फिर टैकीकार्डिया मतलब कि हार्ट बीट इंक्रीज होना, या फिर दोनों की combine condition irregular heart beats भी आपके बॉडी के अंदर देखने को मिले। कई बार कुछ लोगों को ब्लडी डायरिया या फिर पानी जैसे जो दस्त हो जाते हैं वो हो सकता है, मसल्स क्रैम्प हो सकते हैं, या फिर वीकनेस जैसा आप फील करो, और जर्की मसल्स मूवमेंट ऐसा हो सकता है, और नर्वस जैसा आप फील कर सकते हैं, कन्फ्यूज़न फील करना, सीजर्स या फिर कन्वल्जन्स जैसे कुछ सीरियस साइड इफेक्ट कई बार लैंसोप्राजोल्स के अंदर जो है वो देखने को मिलती है। अब बात करें उसके कुछ Warnings की, तो किन लोगों को ये मेडिकेशन नहीं लेनी चाहिए या फिर उसकी Warnings आप अच्छे से समझ लो तो ये मेडिकेशन जो है वो आपके बॉडी के अंदर मैग्नीशियम का लेवल जो है वो कम करा सकती है, कि जिसको हम कह सकते हैं कि जो मैग्नीशियम जो होता है उसकी मात्रा आपके बॉडी के अंदर डिक्रीज़ करवा सकती है। दूसरा, और जो बोन फ्रैक्चर का जो रिस्क है वो इंक्रीज़ कराता है ये लैंसोप्राजोल, और दूसरे जितने भी प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स होते हैं उसमें भी हमने ये साइड इफेक्ट डिस्कस की थी कि ये मेडिकेशंस बोन फ्रैक्चर करवा सकती है। फिर ये मेडिकेशंस लेने से बी ट्वेल्व का जो लेवल है वो आपकी बॉडी के अंदर जो है वो कम हो सकता है, बी ट्वेल्व जो है वो कम करा सकता है। फिर अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो ये मेडिकेशंस को कभी भी Use ना करें। फिर ब्रेस्ट फीडिंग पीरियड के दौरान भी आपको ये Use नहीं करनी है। और अगर ये मेडिकेशंस आप लेते हैं तो उसके बाद ना ही आप ड्राइव करें, ना ही कोई मशीन को ऑपरेट करें, because ये डिजीनेस जैसा फील करा सकता है कि आपको नींद आ सकती है ये मेडिकेशन लेने के बाद, या फिर आप जो है वो प्रॉपर कोई ऐसा काम नहीं कर सके जिसमें आपको प्रॉपर एक्टिव रहना है। तो स्पेशली ड्राइव ना करें और कोई मशीन को ऑपरेट ना करें लैंसोप्राजोल के कैप्सूल्स लेने के बाद। फिर अब बात करते हैं उसके कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की। तो अगर आपको पता है कि आपको प्राजोल्स की हाइपर सेंसिटिविटी है या फिर प्राजोल्स क्लास के मेडिकेशंस की आपको एलर्जी है और ये मेडिकेशंस लेने के बाद आपको हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस हो जाते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस हो जाते हैं आपके बॉडी के ऊपर, कि जैसे आपने ओमिप्राजोल ली थी, रेबीप्राजोल ली थी, पेंटोप्राजोल ली थी और ऐसा कुछ हो गया, तो चांसेस है कि लैंसोप्राजोल से भी आपको सेम प्रॉब्लम हो, बिकॉज ये सभी एक ही कैटेगरी के मेडिकेशन है, तो ये खास ध्यान रखें। फिर सेकंड, ऑस्टियोपोरोसिस वाले जो पेशेंट्स होते हैं या फिर ऐसे पेशेंट की जिनके बॉन जो है वो वीक है, हड्डियाँ उनकी कमज़ोर है, या फिर ब्रोकन बॉन मतलब कि हड्डियाँ ऑलरेडी आपकी टूटी हुई है, तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशन जो है वो नहीं लेनी चाहिए। तीसरा कंडीशन कि अगर आपको डायरिया हुआ है और डायरिया होने का जो रीज़न है वो है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो ये मेडिकेशन जो है वो आप यूज़ ना करें। चौथा कंडीशन कि आपके बॉडी के अंदर बी ट्वेल्व की मात्रा ऑलरेडी कम है, बी ट्वेल्व आपका कम है, तो लैंसोप्राजोल को जो है वो आपको नहीं लेनी है, उसको कम्प्लीटली अवॉइड करना है। और मैग्नीशियम कम है तो भी यूज़ ना करें। और अगर आपको लीवर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, आपके किडनीज में सूजन वगैरह है, तो भी ये मेडिकेशन यूज़ ना करें। तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें हमारे सेकंड चैनल को कि जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, की जहाँ पे आप अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को देख पाएंगे अच्छे से हिंदी के अंदर एक्सप्लेनेशन के साथ और अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल कि जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन। सीखे दवाइयों के बारे में, अलग अलग मेडिसिन के बारे में, उनके basic use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप पर। तो nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, एप्पल iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.